हेलो एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर प्रतिभा, आपकी फिजियोथेरेपिस्ट। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे metatarsalgia के बारे में, यानी कि पंजे के दर्द के बारे में। Metatarsalgia एक ऐसी कंडीशन होती है जिसमें पैर के अंगूठे और उंगलियों के नीचे वाले पोर्शन में दर्द और सूजन हो जाती है। इसमें दर्द बहुत ही ज़्यादा चुभने वाला और जलन वाला होता है। ये दर्द और भी ज़्यादा तब बढ़ जाता है जब आप नंगे पैर खड़े होते हैं, चलते हैं और पंजे को ऊपर नीचे मोड़ते हैं। इसमें शार्प और शूटिंग पेन के साथ सुन्नपन और पैर में चींटी जैसा चलता हुआ भी महसूस होता है और साथ ही जूते पहनने में ऐसा लगता है जैसे पैर के अंगूठे के नीचे कोई पत्थर रखा है। अब समझते हैं कि ये कंडीशन किस कारण से होती है। हमारे फुट में बहुत सारी बोन्स होती हैं, जिनमें से पंजे के पोर्शन में पांच मेटाटार्सल्स बोन्स होती हैं और इन बोन्स के बीच में बहुत छोटी-छोटी टो नर्व्स भी होती हैं। जब ये मेटाटार्सल्स बोन्स के हेड आपस में किसी कारण से प्रेस होते हैं, तब ये स्मॉल नर्व्स बोन्स के बीच में फंस जाती हैं और वो क्रश हो जाती हैं और जिससे एरिया में इन्फ्लेमेशन स्टार्ट हो जाती है और metatarsalgia condition डेवलप हो जाती है। मेटाटार्सल्स बोन्स के हेड आपस में प्रेस कभी-कभी एक सिंगल फैक्टर की वजह से भी होते हैं और कभी-कभी इसमें बहुत सारे फैक्टर्स भी इन्वॉल्व हो सकते हैं, जैसे ज़रूरत से ज़्यादा इंटेंस ट्रेनिंग या कोई एक्टिविटी करना। डिस्टेंस रनर्स जब रन करते हैं तो भागते समय उनका फोरफुट बहुत ज़्यादा फोर्स एब्जॉर्ब करता है, स्पेशली अगर वो पुअर फिटिंग और फटा हुआ जूता पहनकर दौड़ते हैं। तो ऐसे में पंजे की नर्व्स बोन्स के बीच में कंप्रेस होने लगती हैं और फिर पंजे में दर्द शुरू हो जाता है। ये दिक्कत उन लोगों में भी ज़्यादा होती है जिनके पैर में हाई आर्च होती है। हाई आर्च होने से पैर की दूसरी उंगली अंगूठे से लंबी हो जाती है, जिससे उस पर बॉडी का ज़्यादा वेट पड़ने लगता है और metatarsalgia की दिक्कत शुरू हो जाती है। इसके अलावा बॉडी के ज़्यादा वेट की वजह से भी ये दिक्कत शुरू हो सकती है। जो फीमेल्स हाई हील्स पहनती हैं और जो लोग नैरो टो बॉक्स शूज़ पहनते हैं, उन्हें भी ये दिक्कत ज़्यादा होती है। इस कंडीशन के होने का एक और कारण मेटाटार्सल बोन का स्ट्रेस फ्रैक्चर होना भी हो सकता है और इसके अलावा ये मॉर्टन्स न्यूरोमा की वजह से भी हो सकता है। इसमें नॉन कैंसरस फाइब्रस टिश्यू की ग्रोथ थर्ड और फोर्थ मेटाटार्सल बोन के पास की नर्व के आसपास हो जाती है, जिससे metatarsalgia जैसे सिम्टम्स नज़र आने लगते हैं।
अभी इस कंडीशन में हमने जितने भी कॉजेज़ डिस्कस किए हैं, उन सभी कारणों में से दर्द के पिन पॉइंट सोर्स को जानने के लिए इस कंडीशन में डायग्नोसिस करना भी ज़रूरी होता है। इसे डायग्नोज करने के लिए डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के हिसाब से एक्सरे करवाया जाता है और इस एक्सरे से आसानी से ये रूल आउट किया जा सकता है कि आपके पैर में कोई स्ट्रेस फ्रैक्चर है या फिर कोई और फुट प्रॉब्लम है। डायग्नोज करने के बाद जब कारण का पता चल जाता है तो उसके बाद इसे ट्रीट करना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर आपने इसे ट्रीट नहीं किया तो पंजे का ये दर्द अफेक्टेड पैर में और भी ज़्यादा बढ़ सकता है और दूसरे पैर में भी ट्रांसफ़र हो सकता है और या फिर लिम्पिंग की वजह से बॉडी के दूसरे पार्ट्स में भी दर्द हो सकता है, जैसे बैक पेन और हिप पेन। आपकी ये परेशानी ज़्यादा ना बढ़े, इसके लिए आप खुद ही कुछ कंजर्वेटिव मेजर्स, लाइफस्टाइल और home remedies घर पर ही फॉलो कर सकते हैं। जैसे आपके फुट के अफेक्टेड पार्ट में और ज़्यादा इंजरी ना हो, इसके लिए आप कुछ दिनों के लिए रेस्ट करें। दिन में चार से पाँच बार और एक बारी में बीस मिनट तक कपड़े में लपेटकर अफेक्टेड पार्ट पर आइस लगाएं। ऐसा करने से अफेक्टेड पार्ट की इन्फ्लामेशन को सबसाइड करने में काफ़ी मदद मिलेगी। इसमें ना ही ज़्यादा टाइट और ना ही ज़्यादा लूज फिटिंग के जूते पहने और ना ही ज़्यादा हाई हील्स वाले सैंडल्स पहने। इसमें शूज़ कंफर्टेबल मटेरियल और प्रॉपर फिटिंग के पहने। इस दर्द से आराम पाने के लिए आप अपने शूज़ में मेटाटार्सल पैड और आर्च सपोर्ट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मेटाटार्सल पैड को सभी मेटाटार्सल बोन्स के हेड पर लगाया जाता है और आर्च सपोर्ट को पूरे पैर के तलवे के नीचे लगाया जाता है। चलते वक्त जो प्रेशर toes पे पड़ता है, इन्हें लगाने से वो नहीं पड़ता है और दर्द में भी आराम मिलता है। इन इंसोल्स को आप केमिस्ट शॉप से खरीद सकते हैं, ये आसानी से मार्केट में अवेलेबल होते हैं। इन home remedies के साथ कुछ very easy and effective exercises भी आप घर पर कर सकते हैं ताकि रिकवरी और भी ज़्यादा फास्ट हो पाए। इसके लिए सबसे पहली एक्सरसाइज है फुट इंट्रिंसिक मसल स्ट्रेंथनिंग। इसे करने के लिए आप एक टॉवल लीजिए, उसे फ्लोर पर ऐसे स्प्रेड कर दीजिए। इसके बाद अपने पैर की सभी toes से टॉवल को इस तरह से ग्रैब और क्रिंकल करिए। ऐसा करते समय अपनी toes को अच्छे से खोलिए और मोड़िए, तभी इस एक्सरसाइज की इफेक्टिवनेस आएगी। सेम एक्सरसाइज को आप दिन में तीन बार करें और एक बारी में दस बार रिपीट करें।
सेकेंड एक्सरसाइज है calf stretch of gastrocnemius muscle. ये एक्सरसाइज करने के लिए सीधा खड़े हो जाएं और अपने दोनों हाथों को दीवार पर सहारे के लिए रख दीजिए। अब जिस पैर में दर्द है उस पैर को पीछे की तरफ बिल्कुल सीधा रखिए और दूसरे पैर को आगे। अब आगे वाले पैर को घुटने से तब तक मोड़िए जब तक पीछे वाले पैर की काफ मसल में जेंटल स्ट्रेच फील नहीं होता है। इस स्ट्रेच को 30 सेकंड तक होल्ड करें और फिर रिलैक्स हो जाएं और फिर से तीन बार इस एक्सरसाइज को रिपीट करें। थर्ड एक्सरसाइज है काफ स्ट्रेच सोलियस। ये एक्सरसाइज करने के लिए आपको सेम पोजीशन अटेन करनी है। इसमें सिर्फ आपको आगे झुकते समय पीछे वाले पैर के घुटने को भी बेंड करना है। बेंड तब तक करना है जब तक काफ मसल में जेंटल स्ट्रेच फील ना हो। इस स्ट्रेच को 30 सेकंड तक होल्ड करें और फिर रिलैक्स हो जाए। सेम एक्सरसाइज को तीन बार रिपीट करें। फोर्थ एक्सरसाइज है बैलेंसिंग वन फुट। इस एक्सरसाइज में आपको अपने एक पैर पर 30 सेकेंड्स तक खड़ा होना है। अगर आप 30 सेकेंड्स तक खड़े नहीं हो पाते हैं तो कोई बात नहीं, आप 10 टू 15 सेकेंड्स तक भी खड़े हो सकते हैं। 30 सेकेंड्स खड़े होने के बाद आप रिलैक्स हो जाइए और फिर से तीन बार इस एक्सरसाइज को रिपीट करिए। इन एक्सरसाइजेस के अलावा आप अपने पैर के अफेक्टेड पार्ट पर तीन से चार मिनट तक मसाज भी कर सकते हैं ताकि स्वेलिंग के कारण जो प्रेशर है उसे रिलीज आउट किया जा सके और लोकल ब्लड सर्कुलेशन को इम्प्रूव करके दर्द को ठीक किया जा सके। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें और आपको लगता है कि ये वीडियो आपके किसी फ्रेंड या रिलेटिव के लिए इन्फॉर्मेटिव है तो उसे ये वीडियो ज़रूर शेयर करें। साथ ही अगर आप आगे भी ऐसी इन्फॉर्मेटिव फिजियोथेरेपी वीडियोस देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you.